Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशन कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारे जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको 100 क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको। हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का।
फ्रेंड्स, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud_official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा।
और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं at the number nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairs cloud dot com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।
हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम फ्रेंड्स 17 अगस्त के इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे। काफ़ी हेल्पफुल सेशन रहेगा, एंड तक बने रहिएगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहला question, which edition of Independence Day did we observe in 2023? और यहीं पे अगर मैं पूछ लूँ which anniversary of Independence Day did we observe in 2023, वो बताओ, तो दोनों का आंसर थोड़ा अलग होगा। अगर एनिवर्सरी की बात की जाए तो ये सेवेंटी सिक्स्थ एनिवर्सरी रहेगी, और अगर एडिशन पूछा जाए या फिर कौन सा इंडिपेंडेंस डे ऑब्जर्व किया हमने, तो ये seventy seventh Independence Day observe किया था, राइट। रेड फोर्ट पर इसका इवेंट हुआ था, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यहाँ पर इसको एड्रेस किया गया था, राइट। एंड यहाँ पर एक थीम थी जो कि आपको याद रखनी है, वो है नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। ये आज़ादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेशन जो कि 2021 में हुआ था, उसके अंडर ये थीम को सेलिब्रेट, अ, रखा गया था। एंड याद रखेंगे इंडिया ने seventy seventh Independence Day and seventy sixth anniversary थी इंडिपेंडेंस डे की, जो हमने 2023 में ऑब्जर्व करी, ठीक। फिर यहीं पे याद रखेंगे during this event prime minister Narendra Modi के द्वारा यहाँ पर एक विश्वकर्मा योजना को लॉन्च किया गया, right. It is to benefit individual skilled in traditional craftsmanship और आर्टिशंस। जो आपके वर्कर्स होते हैं, क्राफ्टमैन होते हैं, वीवर्स होते हैं, गोल्डस्मिथ्स होते हैं, लॉन्ड्री वर्कर्स होते हैं, बार्बर्स होते हैं, नाई होते हैं, राइट। इनके लिए ये विश्वकर्मा योजना लॉन्च की गई ताकि इनको बेनिफिट प्रोवाइड किया जा सके। एक चीज़ ये। दूसरी याद रखेंगे प्रेसिडेंट मुर्मू के द्वारा प्रेसिडेंट तत्र, तटरक्षक मेडल पीटीएम, प्रेसिडेंट तटरक्षक मेडल ये एंड तटरक्षक मेडल, तो एक प्राइम मिनिस्टर, एक प्रेसिडेंट तटरक्षक मेडल एंड पांच तटरक्षक मेडल्स यहाँ पर दिए गए इंडियन कोस्ट गार्ड को। एंड ये जो तटरक्षक मेडल्स होते हैं, ये मेडल्स आपके इंडियन कोस्ट गार्ड पर्सनल्स को दिए जाते हैं उनकी ब्रेवरी के लिए, एंड जो वो एक्सेप्शनल वर्क करते हैं ड्यूरिंग देयर ड्यूटी, राइट, उसके लिए इनको यहाँ पर ये मेडल से ऑनर किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है फिर नेशनल अफेयर्स। अभी हमने देखा कि सत्तरवां एडिशन था ये इंडिपेंडेंस डे का, और एनिवर्सरी पूछ ले तो सेवेंटी सिक्स्थ एनिवर्सरी। थीम देख ली हमने, थीम क्या थी, nation first always first, right. और हमने देखा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने जो द्रौपदी मुर्मू मैम है, एक प्रेसिडेंट तटरक्षक मेडल एंड पांच तटरक्षक मेडल्स दिए गए इंडियन कोस्ट गार्ड पर्सनल्स को।
मूविंग ऑन, नेक्स्ट बात करते हैं लिक्विड नैनो डीएपी प्लांट की, जो कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पे बनाया जाएगा। तो याद रखेंगे सबसे पहले इफ्को के द्वारा ये लिक्विड नैनो डीएपी लॉन्च किया जाएगा। मल्टीपल टाइम्स हम daily current affairs की वीडियो में इसको कर चुके हैं इस टॉपिक को कि लिक्विड नैनो डीएपी की बात की जाए तो इफ्को के द्वारा बनाया जा रहा है, काफ़ी चीप भी है, अफोर्डेबल भी रहेगा एंड ज़्यादा बेटर क्वालिटी का रहेगा बाकी प्रोडक्ट से, राइट। एंड ये पहला लिक्विड नैनो डीएपी बनाया जा रहा है इफ्को के द्वारा। कहाँ पर लोकेटेड होगा? गुजरात में लोकेटेड होगा, इफ्को बना रहा है। एंड डीएपी क्या होता है? Di ammonium phosphate, right, di ammonium phosphate, ठीक है, ये होता है आपका डीएपी, करेक्ट। तो लिक्विड नैनो डीएपी का प्लांट इफ्को बना रहा है, कहाँ बना रहा है? गुजरात में। एंड इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि अब हम अमित शाह जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं, ये दो डे की टू डे की विजिट पे थे इन गुजरात, जहाँ पे इन्होंने काफ़ी डेडिकेट किए वेरियस प्रोजेक्ट्स एंड इन्होंने क्रिएट किए वेरियस प्रोजेक्ट्स को, करेक्ट। और उनमें से एक था ये आपका, इन्होंने laid the foundation stone for IFFCO's liquid nano DAP plant, कहाँ पर? गुजरात में, ठीक है। फिर इसी के साथ याद रखेंगे इन्होंने फाउंडेशन स्टोन ले किया of regional hub, of regional hub of national security guard, ये कहाँ पर है? गांधीनगर गुजरात में, right. Regional hub of national security guard, ये इसका कहाँ पर है? गांधीनगर गुजरात में। एंड ये टू डे के विजिट पे इन्होंने ये सब लॉन्च किया। और ये जो प्रोजेक्ट की वर्थ थी 1052 करोड़ रुपीस की ये वर्थ रहेगी। नेक्स्ट आ जाते हैं प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने एसेंट दिया टू फोर बिल्स। देखो सबसे पहले एक चीज़ याद रखना, कभी भी जो बिल पास होता है ना वो एक्ट कब बनता है? जब प्रेसिडेंट की उस पर मोहर लग जाती है, राइट, प्रेसिडेंट उसको पास कर देता है। तो according to Indian constitution the bill becomes an act after the president has given the assent to it and the act will be notified in the official gazette, therefore the above bill now will act become an act, correct. तो अभी president of India Draupadi Murmu के द्वारा चार बिल्स को एसेंट दे दी गई है। पहला है digital personal data protection bill, ये हमने देख ही चुके हैं कि किसी भी अगर इंडिविजुअल का डाटा कोई कंपनी स्टोर करती है तो वो एक लिमिट तक होगा एंड जब भी उसका यूज़ पूरा हो जाएगा उस डाटा को डिलीट कर दिया जाएगा। अगर डाटा ब्रीच देखने को मिलती है और डाटा डिलीट नहीं होता है तो वहाँ पे पेनल्टी है। अगर उन कंपनी पे किसी का साइबर अटैक होता है एंड उस केस में अगर वो ऑर्गेनाइजेशन आगे रिपोर्ट नहीं करती है, उस साइबर अटैक को गवर्नमेंट को नहीं बताती है, तब भी उस कंपनी पर वहाँ पर आपका पेनल्टी लगेगी। एंड हैवी पेनल्टी है, ये पेनल्टी क्रोर्स में है, राइट। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा आ जाता है registration of birth and deaths bill, तीसरा आ जाता है जन विश्वास बिल एंड चौथा आ जाता है the government of national capital territory of Delhi bill. तो ये चार बिल को अभी एसेंट दे दिया गया है द्रौपदी मुर्मू मैम के द्वारा और अब ये बिल बन जाएंगे और अब ये एक्ट बन जाएंगे, राइट। ये बिल थे, बिल से अब एसेंट मिल गई प्रेसिडेंट की, तो अब ये एक्ट बन जाएंगे।
नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है पी एफ आर डी ए। इन्होंने इंटीग्रेट किया N P S statement of transaction को सी ए एस के साथ। सी ए एस क्या होता है? Consolidated account statement. इससे क्या होगा, एक ही जगह आपका सारा डाटा रहेगा, सेफ्टी बनी रहेगी, ये डाटा अपडेट होता रहेगा, तो एक ही फाइल में सारी चीज़ें अपडेट होती रहेंगी, तो जो आपको डिसीजन लेना होगा ना वो बेटर हो जाएगा। फ्यूचर में मान लो आपको कोई डिसीजन लेना है रिलेटेड टू इट, तो वो आप ईजिली डिसीजन ले पाएंगे, इन्फॉर्म डिसीजन ले पाएंगे, क्योंकि आपके पास चॉइसेस होगी, करेक्ट। सिक्योरिटी बढ़ जाएगी, रिकॉर्ड कीपिंग यहाँ पे ईजी हो जाएगा। तो सी ए एस का तो ये बेनिफिट हो जाता है। तो ये पी एफ आर डी ए क्या है? ये है pension fund regulatory and development authority. इन्होंने सेबी के साथ टाई अप किया ताकि national pension system statement of transaction को कंसोल किसके साथ लाया जा सके, इंटीग्रेट किया जा सके कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट के साथ, राइट। चलिए ये डायरेक्टली याद रखेंगे। फिर अगर मैं बात करूँ पी एफ आर डी ए के जो चेयरपर्सन है वो कौन है? दीपक मोहाटी जी। हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा? न्यू दिल्ली में। इस्टेब्लिश कब किया गया था? 2003 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट, किस ऑर्गेनाइजेशन को अभी म्यूचुअल फंड का लाइसेंस मिल गया सेबी से, या फिर हम कहें किसको अभी एएमसी का भी लाइसेंस मिल गया फ्रॉम सेबी से, तो वो है ज़ेरोधा। ज़ेरोधा अब एसेट मैनेजमेंट कंपनी बन जाएगी अब, करेक्ट। एंड ये हाई नेट इंडिविजुअल्स जो होते हैं, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स, उनके पैसे को यहाँ पे मैनेज करेंगे, उनके एसेट्स को मैनेज करेंगे एंड इन्वेस्ट करेंगे इस तरीके से कि उनको भी प्रॉपर फिक्स रिटर्न दिए जा सकें, करेक्ट। ज़ेरोधा हम जानते हैं ये पहले इक्विटी में इन्वेस्ट कराते थे, ये शेयर्स बाय कराने का प्लेटफॉर्म है, काफ़ी फेमस प्लेटफॉर्म हो गया पिछले कुछ सालों में, करेक्ट। जैसे ज़ेरोधा हो गया, ग्रो हो गया, ये ऐसे प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अपने शेयर्स बाय कर सकते हैं, कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं, करेक्ट। तो विशाल जैन, एक और इंटरेस्टिंग चीज़, विशाल जैन यहाँ पे अभी सीईओ अपॉइंट किए गए हैं ज़ेरोधा फंड हाउस के। और ये ज़ेरोधा फंड हाउस क्या है? ये एक जॉइंट वेंचर है between Zerodha and your, uh, Zerodha and small case technologies private limited, right. तो Zerodha and small case technologies private limited के बीच में एक जॉइंट वेंचर हुआ ज़ेरोधा फंड हाउस, और इसके जो सीईओ अपॉइंट किए गए हैं वो हैं विशाल जैन। विशाल जैन की बात करें तो इससे पहले ये हेड कर रहे थे ईटीएफ को of Nippon Life India asset management limited के लिए, ठीक है। ज़ेरोधा याद रखेंगे क्या, इनको अभी म्यूचुअल फंड का लाइसेंस मिल गया है सेबी से, राइट। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हैं विशाल जैन जो कि अभी नए सीईओ अपॉइंट किए गए हैं ज़ेरोधा फंड हाउस के। नेक्स्ट आ जाता है फिर SEBI. SEBI sets new exit option timeline for mutual fund unit holders for AMC control change, right. इनके हिसाब से अंडर दिस न्यू गाइडलाइन जो चेंज आएगा in the control of AMC, इनको रिक्वायर करना पड़ेगा। जैसे मान लो एएमसी का जो कंट्रोल है वो चेंज हो गया, राइट, तो उस केस में जो म्यूचुअल फंड होल्डर्स होंगे ना, जो यूनिट होल्डर्स होंगे, उनको चॉइस दी जाएगी of exiting the prevailing NAV value पे, या फिर उनको कोई एग्जिट लोड भी नहीं देना पड़ेगा। एंड जो स्पेन इसका पहले 30 दिन का होता था, अब उसको रिड्यूस करके कितना कर दिया गया है, 15 दिन का कर दिया गया है, ठीक है। इस मूव से क्या होगा, जो प्रोटेक्शन है इन्वेस्टर्स की वो बढ़ेगी, इनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा एंड सच ट्रांजैक्शन इंप्रूव करेगी आपका कम्युनिकेशन को, राइट। इससे क्या होगा कि जो एक विश्वास होता है इन्वेस्टर्स का वो बना रहेगा, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ इन्वेस्टिंग की गेम में क्या होती है कि अगर आप कहीं पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको विश्वास है कि आपका पैसा डूबेगा नहीं, राइट, आपके साथ चीट नहीं होगा, तो तभी इन्वेस्ट किया जाएगा। एंड इससे आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ेगा एंड इससे आपका क्या होगा, जो लोगों का ट्रस्ट है, ट्रस्ट बिल्ड होगा। मेन चीज़ आ जाती है ट्रस्ट, करेक्ट। चलिए नेक्स्ट आ जाता है what is the name of the new logo for Air India. Air India के नए लोगो का नाम क्या है, वो है द विस्टा, राइट। अगर आपको याद हो तो विस्टा नाम से पहले एक विंड आपका ऑपरेटिंग सिस्टम भी याद आता था विंडोज़ का, करेक्ट। तो उससे हिसाब से याद रख सकते हैं ये विस्टा है, करेक्ट। इसका क्या है, ये ये नया लोगो है एयर इंडिया का, अब क्योंकि एयर इंडिया की अभी रीब्रांडिंग हुई है एंड यहाँ पर इनका नया लोगो भी लॉन्च किया गया जिसका नाम है द विस्टा। ये इंस्पायर किया गया था by the peak of the gold window frame, जो सिग्निफाई करता है लिमिटलेस पॉसिबिलिटीज़ को, प्रोग्रेसिवनेस को एंड एयर इंडिया का bold confident outlook for the future. ये जो विस्टा है ये रिप्लेस करेगा old logo of the wheel of Konark, जो कि एक red swan adorned with the distinctive orange Konark chakra रहेगा, राइट। फिर एयर इंडिया का जो न्यू एयरक्राफ्ट लाइब्रेरी है, ये डिजाइन है, it is fillet of a deep red orange and gold highlights with a chakra inspired pattern. So coming back, ये सारी चीज़ें आप छोड़ के याद रख सकते हैं कि आपके लोगों को जो नया लॉन्च किया गया क्या नाम है, द विस्टा, इसका नाम रहेगा एयर इंडिया के नए लोगों का, राइट। एयर इंडिया अभी पंद्रह महीने के एक ट्रांसफॉर्मेशन पे गया, जहाँ पे इन्होंने अपने फ्लीट को इम्प्लीमेंट किया, फ्लीट को एडवांस किया, टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया, जो आपका मेंटेनेंस है उसको इम्प्रूव किया, ग्राउंड स्टाफ को बेटर किया, ऑपरेशंस को अच्छा करा, ताकि जो कस्टमर्स हैं, कस्टमर सर्विसेज हो गई, सेफ्टी हो गई, ओवरऑल पैसेंजर एक्सपीरियंस को यहाँ पे इम्प्रूव करने का इन्होंने काम किया है, करेक्ट। चलिए तो याद रखेंगे द विस्टा, ये नया लोगो है एयर इंडिया का। Next, Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation 2023, correct. याद रखेंगे ये मेडल को स्टैब्लिश किया गया था ताकि जो पुलिस पर्सनल्स हैं, जो इन्वेस्टिगेटिंग पर्सनल्स हैं, राइट, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं, उनको यहाँ पर सम्मानित किया जा सके, ताकि उनको भी मोटिवेशन मिले कि जो आपकी जांच होती है, जो इन्वेस्टिगेशन होती है, वो एकदम सिक्योर हो सके, वो अच्छे से हो सके, राइट, एंड उसमें कोई चालबाजी ना हो, उसमें कोई नेगेटिव या उसमें कुछ गलत काम ना हो, राइट, किसी चीज़ को छुपाया ना जाए, सभी तथ्यों को सामने रखते हुए प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिंग की जाए और सही जांच की जा सके, करेक्ट। इसीलिए ये Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation launch किया गया था। अभी 2023 में 140 पुलिस पर्सनल्स को यहाँ पर सम्मानित किया गया इस मेडल से, जिसमें से अगर हम बात करें पंद्रह आ जाते हैं सीबीआई से, बारह आ जाते हैं एनआईए से, दो आ जाते हैं National Control Narcotics Control Bureau से, करेक्ट, एंड सो ऑन। तो ये हो जाता है आपका Union Home Minister's Medal for Excellence. Home Ministry के द्वारा ये मेडल आपसे सम्मानित किया जाता है लोगों को, करेक्ट। एंड पहली बार ये लॉन्च कब किया गया था अगर देखा जाए तो ये आपका मेडल, इस मेडल को लॉन्च किया गया था 2018 में, करेक्ट।
नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है N A F I S of N C R B gets D A R P G's gold award for excellence in category 1। तो अभी याद रखेंगे फिंड एक full proof fingerprint identification system को डेवलप करने के लिए N A F I S national automated fingerprint identification system की जो टीम थी उनको अभी गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया of national crime records bureau under excellence category in the government process reengineering for digital transformation category 1 के under, right, of the D A R P G. यहाँ पर बेसिकली क्या है, इन्होंने एक full proof fingerprint identification system बनाया और इनकी टीम को इसी के लिए यहाँ पर गोल्ड अवार्ड से सम्मानित करा गया है। और यही जो आपका सिस्टम है ना, आप देखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में, अलग-अलग यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस में यहाँ पर इंप्लीमेंट करने की बात की गई। अब ये फिंगरप्रिंट सिस्टम से क्या होता है कि जैसे मान लो आप कोई सरकारी अफसर हैं, राइट, एंड आपकी ड्यूटी स्टार्ट हो रही है, तो पहले आप अपना पहले रजिस्टर्स में एंट्री करते थे कि आपका इन टाइम क्या है, आउट टाइम क्या है, लेकिन अब आप सारा डिजिटलाइज हो रहे हैं, अब कुछ सब कुछ ऑनलाइन हो रहा है हमारा, तो हम फिंगरप्रिंट के थ्रू आपका रजिस्ट्रेशन होता है कि आप इस टाइम आपने एंट्री करी एंड इस टाइम आपने एग्जिट करी और आपका जो टाइम ड्यूरेशन है आपने अपनी नौकरी पे इतना टाइम दिया, करेक्ट। तो इसीलिए ये आपका एक full proof fingerprint identification system launch किया गया था एंड इसी के लिए इनकी टीम एन ए एफ आई एस की टीम को, national automated fingerprint identification system की टीम को यहाँ पर गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया in excellence category. Next, next आ जाते हैं, अभी recently former prime minister Shehbaz Sharif की गवर्नमेंट डिसॉल्व हो गई है एंड अब ये डिसॉल्व हो गई है तो जब तक आपके कोई प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट नहीं किए जाते, नए इलेक्शंस नहीं हो जाते, तब तक जो एट्थ केयर टेकर अपॉइंट किए गए हैं वो हैं अनवरुल उल हक काकर, राइट। ये 52 साल के, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनको केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया गया जब तक नए इलेक्शंस नहीं हो जाते हैं। तो डायरेक्टली इस क्वेश्चन को याद रखेंगे। नेक्स्ट एक चीज़ और बता देता हूँ, 14 अगस्त को पाकिस्तान का भी इंडिपेंडेंस डे ऑब्जर्व किया जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है आर दोराईस्वामी, ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं एल आई सी के और इनको अब मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है एल आई सी का। एल आई सी के फ्रेंड्स याद रखेंगे 4 डेप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर्स होते हैं, करेक्ट। 4 कौन कौन से हैं अभी, मिनी पे, एम जगन्नाथ, तबलेश पांडे एंड सतपाल बानो। और अब मिनी आई पी ये रिटायर हो रही हैं, करेक्ट, और इनकी जगह जो नए मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किए जाएंगे वो है R Doraiswamy, right. R Doraiswamy currently ये क्या है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे आईटी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के at LIC central office Mumbai Maharashtra में। ये रिप्लेस करेंगे मिनी आईपी को, one of the current MDs of LIC जो set to retire at the end of August 2023, ठीक है। तो आर दोराईस्वामी नए मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किए जाएंगे।
नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली टेस्ट किया एक parachute deployment test of Gaganyaan mission. Gaganyaan mission के लिए अभी किस ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पर एक पैराशूट डिप्लॉयमेंट टेस्ट को टेस्ट किया? तो इसरो ने टेस्ट किया। किस, फिर यहीं पे याद रखेंगे Vikram Sarabhai space centre in collaboration with aerial delivery research and development establishment, इन्होंने सक्सेसफुली, इन दोनों ने द्वारा मिलकर सक्सेसफुली टेस्ट किया a series of drogue parachute deployment test, right. ये आप देख सकते हैं, ये है आपके ड्रॉग पैराशूट, ये बड़े हैवी पैराशूट्स होते हैं, राइट। एंड जो आपके सैटेलाइट्स होते हैं, जो आपके एयरक्राफ्ट्स होते हैं, उनको उनकी स्पीड रोकने के लिए आपने देखा होगा जब भी कोई रॉकेट वापस अर्थ पे आ रहा होता है तो उसकी स्पीड, अब तो एलन मस्क ने गेम ही चेंज कर दिया है, राइट। वो अपने इवन बूस्टर रॉकेट्स को भी वापस लैंड कर देते हैं, राइट, और वो रीयूजेबल हो जाते हैं। लेकिन पहले क्या होता था, कभी सैटेलाइट वापस आ रही होती है ना तो उसकी स्पीड को रोकने के लिए ये पैराशूट डिप्लॉय किए जाते हैं ताकि री एंट्री के वक्त जो वेलोसिटी है वो कम हो सके, स्टेबलाइजेशन हो सके उसका, करेक्ट। ये 5.8 मीटर्स इनका डायमीटर रहेगा, करेक्ट। एंड ये पायरो बेस्ड डिवाइस के अंदर रखे जाते हैं, मोर्टार्स जिनको बोला जाता है। जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है वो क्या है कि ये जो ड्रोग पैराशूट डिप्लॉयमेंट टेस्ट है किसके द्वारा कराया गया, इसरो के द्वारा गया, ताकि गगनयान मिशन के टाइम पे इन पैराशूट को अच्छे से यूज़ किया जा सके एंड सक्सेसफुल इनको टेस्ट किया जा सके। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं फिर ऑबिटरी के ऊपर। अभी पद्मा भूषण अवार्डी डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक, राइट, ये फाउंडर हैं सुलभ इंटरनेशनल के, इनका निधन हो गया। ये हमारे अगर बात करें डॉक्टर बिंदेश्वर, डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक, ये काफ़ी फेमस सोशल एक्टिविस्ट हैं एंड ये फाउंडर हैं of Sulabh international social service organisation के। इनको पद्मा भूषण से सम्मानित किया जा चुका है 1991 में, याद रखेंगे इससे रिलेटेड, ठीक है। देन इनका जन्म 1943 में हुआ था in Vaishali district of Bihar and इन्हीं को टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट मार्क करके चलेंगे, राइट। 1991 में इनको पद्मा भूषण से सम्मानित किया गया। Then United Nation Habitat Scroll of Honour 2023 में इनको सम्मानित किया गया। देन यूएनईपी के अवार्ड से सम्मानित किया गया ग्लोबल 500 स्क्रॉल ऑफ ऑनर से। देन स्टॉकहोम वाटर प्राइज से 2009 में सम्मानित किया गया इनको। Then W H O public health champion award से सम्मानित किया गया इनको 2016 में। तो ये कुछ अवार्ड्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट आ जाता है मोहम्मद हबीब, ये इंडियन फुटबॉल लेजेंड है जिनका रिसेंटली अभी निधन हो गया। 74 की एज में इनका निधन हो गया हैदराबाद तेलंगाना में। इनका जन्म 1949 हैदराबाद तेलंगाना में ही हुआ था। इनको बड़े मियाँ के नाम से काफ़ी फेमसली जाना जाता था, राइट। एंड इन्होंने काफ़ी सारी जॉब्स को रिड्यूस, रिफ्यूज़ कर दिया था to become India's very famous footballer, जो कि इंडिया के पहले ट्रू प्रोफेशनल फुटबॉलर बने, मोहम्मद हबीब, राइट। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनका रिसेंटली अभी निधन हो गया।
नेक्स्ट, इनको फिर यहीं याद रखेंगे, इनको अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया गया था 1980-81 में, करेक्ट। इनको ईस्ट बंगाल भारत गौरव अवार्ड से सम्मानित किया गया 2016 में। इनको बंगा विभूषण से सम्मानित किया गया 2018 में in the field of football, correct. तो ये कुछ अवार्ड्स हैं, ये भी आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट आ जाते हैं, when do we observe partition horror remembrance day. ये हम ऑब्जर्व करते हैं 14 अगस्त को, राइट। एंड इस बार तीसरा एडिशन हमने ऑब्जर्व किया था, पहली बार 2021 में, 2022 में और अब 2023 में इसका तीसरा एडिशन हमने ऑब्जर्व किया है पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे का। ये ऑब्जर्व किया जाता है to remember the struggles of India, right. जब पार्टीशन हो रहा था तो इंडिया का भारत के टुकड़े हो गए थे इंडिया और पाकिस्तान में, राइट। तो दो गुट में बदल गया था, वो टूट गया था इंडिया। तो उस टाइम पे जो पार्टीशन हुआ था, और हम जानते हैं जो ट्रेन आई, जो लोगों को अपने एंसेस्ट्रल होम को छोड़कर एक दूसरी जगह पे जाना पड़ा, उसकी टाइम पे हमने देखा जो एक ट्रेन थी उस ट्रेन में काफ़ी ज़्यादा लोगों की डेथ भी हुई थी, करेक्ट। तो जिन लोगों ने इस प्रोसेस में जब ये पार्टीशन हुआ इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, इस टाइम पे जो लोगों ने अपनी जानें गंवाई उसको और उस पूरे स्ट्रगल को, इंडिया की आज़ादी के स्ट्रगल को यहाँ पे ध्यान में रखते हुए उसको ऑनर करने के लिए हम ये partition horror remembrance day observe करते हैं, जिसको विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के नाम से भी जाना जाता है। चौदह साल को, चौदह अगस्त को हम ये डे ऑब्जर्व करते हैं एंड इस साल हमने ये तीसरी बार थर्ड एडिशन रहेगा इस डे का हमने ऑब्जर्व करा है, राइट। नेक्स्ट आ जाते हैं फिर, नेक्स्ट है स्टेट न्यूज़। अभी ग्रामीण मित्रा, ये ग्रामीण मित्रा एक स्कीम लॉन्च करी है गोवा गवर्नमेंट के द्वारा। ये एक डोर स्टेप्स डिलीवरी स्कीम रहेगी of digital scheme. Rural people, जो रूरल एरिया है गोवा का, वहाँ पर लोगों को इन स्कीम्स के बारे में अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए, डिजिटल स्कीम्स के बारे में वहाँ पे बताने के लिए, राइट, जो भी गवर्नमेंट की स्कीम्स आती हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए ना अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराने के लिए रूरल कम्युनिटीज़ को ये ग्रामीण मित्रा लॉन्च किया गया है गोवा के चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत के द्वारा। इससे क्या होगा, लोगों को बेनिफिट मिलेगा। जो सरकार स्कीम लॉन्च कर रही है लोगों को रूरल एरियाज में पता ही नहीं होता है, तो उनको वहाँ पे बेनिफिट प्रोवाइड किया जाएगा, उनको अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी, उनको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि अगर आपके लिए स्कीम बेटर है तो आप इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यह है ग्रामीण मित्रा, प्रमोद सावंत जो कि चीफ मिनिस्टर हैं गोवा के, उनके द्वारा लॉन्च किया गया ताकि digital schemes door step delivery provide की जा सके of digital schemes specially in rural areas, ठीक है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। Highlights of seventy seventh Independence Day of India 15 अगस्त को, ये एडिशन है। अगर एनिवर्सरी पूछी जाए तो क्या होगी, seventy six anniversary. Then home minister Amit Shah ने दो डे की विजिट पे थे ये गुजरात में, जहां पे इन्होंने इनॉग्रेट किए projects worth 1052 crore rupees. President Draupadi Murmu ने असेंट दिया टू फोर बिल्स, और बिल एक्ट कब बन जाता है, जब प्रेसिडेंट का एक्सेंट मिल जाता है, राइट, उनको असेंट मिल जाता है, प्रेसिडेंट की मंजूरी मिल जाती है। Then P F P F R D ने इंटीग्रेट किया N F N P S statement of transactions को with C A S. Zerodha A M C ने लॉन्च किया Zerodha AMC launched after receiving approval from SEBI. Air India ने अनवेल किया नया लोगो जिसका नाम है the Vista at rebranding event. Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation 2023, right. And ये आपका किस लिए होता है कि इन्वेस्टिगेशन को बढ़ावा दिया जा सके and army police personnel investigating agencies को यहाँ पे अभी इससे सम्मानित किया गया। N A F I S of N C R B इनको डी ए आर पी जी का गोल्ड मेडल मिला for excellence in category 1, ताकि फिंगरप्रिंट जो सिस्टम है फुल प्रूफ फिंगरप्रिंट सिस्टम को बनाने के लिए। देन अनवरुल उल हक काकर इनको अपॉइंट किया गया है as the caretaker prime minister of Pakistan और ये आठवें केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के। नेक्स्ट आर दोराईस्वामी ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं एल आई सी के, जिनको अभी मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है एल आई सी का। एल आई सी के 4 मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं और ये किनको रिप्लेस करेंगे, मिनी आई पी के। नेक्स्ट इसरो ने कंडक्ट किया ड्रोग पैराशूट डिप्लॉयमेंट टेस्ट को for Gaganyaan mission. Padma Bhushan awardee doctor Bindeshwar Pathak ये फाउंडर हैं सुलभ इंटरनेशनल के, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। मोहम्मद हबीब ये इंडियन फुटबॉलर लेजेंड थे, इनका भी निधन हो गया अभी recently. Then partition horror remembrance day 14 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। एंड ग्रामीण मित्रा ये गोवा गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई एक डोर स्टेप डिलीवरी है of digital schemes for rural Goa. तो दोस्तों ये थे हमारे आज के important current affairs one liner format में। अब आ जाते हैं आपके रिवीजन पार्ट पर। Who has been recently appointed as the Deputy Chief Minister of Chhattisgarh? Chhattisgarh के डेप्टी चीफ मिनिस्टर कौन अपॉइंट किए गए हैं? वो है T S Singh Deo, right. Senior Congress leader and Chhattisgarh के health minister T S Singh Deo, जो कि अभी 70 साल के हैं, इनको अपॉइंट किया गया है deputy chief minister of Chhattisgarh. ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट, मार्क करके चलेंगे। फिर अभी वो कौन सी स्टेट है जिसमें दो डेप्टी चीफ मिनिस्टर है? वो है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में ही याद रखेंगे, ये एक लौती स्टेट है इंडिया की, पहली स्टेट है इंडिया की एंड लौती एक लौती स्टेट इंडिया की जहां पर दो आईआईएम है। एक तो है आईआईएम नागपुर और दूसरा है आईआईएम मुंबई, जो कि अभी बना है, राइट। कौन से इंस्टीट्यूट को रीनेम कर कर यहाँ पर आईआईएम मुंबई बनाया गया, ये आप मुझे होमवर्क सेक्शन में कमेंट करके बताओगे, ठीक है, नीचे कमेंट करना है आपको ये। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। ACC approved the appointment of Tushar Mehta as dash with effect from first of July 2023 for a period of 3 years. तो याद रखेंगे एसीसी ने अप्रूव किया reappointment of Tushar Mehta as Solicitor General of India with effect from first of July 2023 and 3 साल के लिए इनको यहाँ पे ये अपॉइंटमेंट किया गया है, राइट। तो याद रखेंगे तुषार मेहता करेक्ट। ये सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया है, करेक्ट। इनको अपॉइंट किया गया for a period of 3 years and याद रखेंगे ये इनकी सेकंड एक्सटेंशन रहेगी by the government of India. इनको यहाँ पे रीअपॉइंट किया गया, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इनका दूसरा एक्सटेंशन रहेगा, 3 साल के लिए इनको रीअपॉइंट यहाँ पर करा गया है। Next, who has been recently appointed as the chairman and managing director of PTC India Limited? तो वो है Rajiv Kumar Mishra, right. PTC India Limited जो कि formerly known as Power Trading Corporation of India, right. इन्होंने अभी एक रेजोल्यूशन पास किया to appoint Rajiv Kumar Mishra as the company's chairman and managing director, ठीक है। फिर याद रखेंगे he has been appointed as the chairman and managing director of PTC India with effect from twenty ninth of March 2023 and he has been serving in this chairman of PTC India since, ये acting chairperson of PTC India की पोजीशन पे सर्व कर रहे थे since November 2021, right. After former chairman and managing director Deepak, uh, Deepak Amitabh, इन्होंने अपनी पोजीशन से क्विट कर दिया था, राइट। सिंस तब से ये इस एक्टिंग चीफ चेयरमैन की पोजीशन संभाल रहे थे of PTC India, right. And अभी इनको finally permanent chairman and managing director बना दिया है पीटीसी इंडिया लिमिटेड का। तो अगर पूछा जाए इन्होंने किनको रिप्लेस किया, दीपक अमिताभ को रिप्लेस किया। Next, name the personality who has been recently appointed as the forty second chief secretary of Punjab. वो है अनुराग वर्मा, राइट। अनुराग वर्मा ये 1993 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, करेक्ट। एंड इनको forty second chief secretary appoint किया गया है of Punjab, correct. And he will also hold the charge as the principal secretary personnel and vigilance का। अगर क्वेश्चन आता है कि अनुराग वर्मा इन्होंने रिप्लेस किसको किया, तो इन्होंने रिप्लेस किया विजय कुमार जंजुआ जी को, राइट। तो विजय कुमार जंजुआ जी को इन्होंने रिप्लेस किया जो कि 30 जून 2023 को रिटायर हो गए थे। तो कौन बने हैं नए forty second chief secretary of Punjab? Anurag Verma. Next, who has recently took oath as the deputy chief minister of Maharashtra? वो है अजीत पवार, राइट। ये नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के लीडर अजीत पवार ये अभी डेप्टी चीफ मिनिस्टर बने हैं कहाँ के? महाराष्ट्र के। अभी मैंने बताया था कि महाराष्ट्र में अब 2 डेप्टी चीफ मिनिस्टर हैं एंड किसी भी स्टेट में कोई लिमिट नहीं होती है, देयर इज नो लिमिट कि कितने चीफ मिनिस्टर और डेप्टी चीफ मिनिस्टर हो सकते हैं एक पर्टिकुलर स्टेट में। तो सेकंड तो बन गए अजीत पवार। पहले जो डेप्टी चीफ मिनिस्टर बने थे वो कौन थे महाराष्ट्र के? वो हैं देवेंद्र फडणवीस, वो बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं, करेक्ट। जो टोटल स्ट्रेंथ होती है महाराष्ट्र लेजिस्लेटिव असेंबली की वो कितनी है? 288, जिसमें से मिनिमम चाहिए होते हैं 145 to win the trust vote. With Ajit Pawar's move जो एनडीए गवर्नमेंट है they are likely to cross 200 mark in this win and ये एक विन विन सिचुएशन हो जाएगी दोनों के लिए। तो अजीत पवार यहाँ के सेकेंड डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बने हैं ऑफ महाराष्ट्र स्टेट। नेक्स्ट है फ्रेंड्स होमवर्क सेक्शन। पहला, which union ministry release the state of elementary education in rural India report. दूसरा, मीडिएशन बिल 2023 that aims to cut down the time to complete the mediation proceedings to how many days. And तीसरा आ जाता है किस स्टेट ने ग्रांट किया 32% quota for tribals in schools. तो ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे फ्रेंड्स। अगर सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना आपके क्या व्यूज़ रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी बेसिस पे, डेली बेसिस पे हम करंट अफेयर्स लाते रहें तो लाइक और कमेंट ज़रूर करना एंड ये होमवर्क क्वेश्चन ज़रूर अटैम्प्ट करो, बहुत अच्छी रिवीजन होगी, काफ़ी कुछ यहाँ पर आपको सीखने को मिलेगा। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day.
That's all for the day friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel, you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official. In the end friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support at the rate of affairscloud dot com. And I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.